देखिए, इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या MongoDB schemaless है। एसक्यूएल के पास स्कीमा होता था। एग्जाम्पल स्टूडेंट टेबल है मान लीजिए, जिसमें फिलहाल दो कॉलम्स हैं आईडी एंड नेम। पहला स्टूडेंट आया, आईडी क्या है, एक है, नाम है उसका राम। दूसरा स्टूडेंट आया, आईडी है उसकी दो एंड नाम है उसका श्याम। तीसरा स्टूडेंट आया, उसका नाम है अमित, लेकिन अमित के पास एक और फील्ड है, उसका पैन कार्ड। उसका पैन कार्ड नंबर है एबीसीडी। राम और श्याम के पास नहीं था पैन कार्ड, ऐसी रिक्वायरमेंट भी नहीं थी, लेकिन अब जो स्टूडेंट आएंगे उनका पैन कार्ड भी हमें एंटर करवाना है डेटाबेस के अंदर, टेबल के अंदर। तो क्या मैं ऐसे ऐड कर दूंगा उसको, उसके पैन कार्ड को? नहीं, हमें क्या करना पड़ेगा, पूरी टेबल को चेंज करना पड़ेगा। ऑल्टर टेबल स्टूडेंट करके ऐड कॉलम पैन कार्ड करके कमांड चलानी पड़ेगी। तो क्या होगा, पैन कार्ड ऐड तो हो जाएगा टेबल के अंदर, ठीक है, लेकिन उसका स्कीमा चेंज हो गया है, पूरे टेबल का स्कीमा चेंज हो गया है, जिसमें राम की जगह भी नल है, श्याम की जगह भी नल है। समझ रहे हो बात को? तो हमें क्या करना पड़ रहा है, आरडीबीएमएस में सिंस उसके पास स्कीमा है तो ऑल्टर कमांड चलानी पड़ती है हमें। लेकिन in case of no SQL, in case of MongoDB, मान लीजिए मेरा स्कूल डेटाबेस है, उसके अंदर एक कलेक्शन है स्टूडेंट्स। पहला स्टूडेंट आया राम, उसकी शक्ल कैसी होगी, आईडी वन, नेम होगा राम। फिर दूसरा स्टूडेंट आया, आईडी होगी टू, नेम होगा श्याम। तीसरा स्टूडेंट आया, उसके पास पैन कार्ड नंबर है, तो हम भाई ऐसे ही ऐड कर सकते हैं उसको। हमें कोई स्कीमा चेंज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि स्कीमा होता ही नहीं है MongoDB के अंदर। हमने पहले कमांड चलाई इंसर्ट वन, दूसरी भी इंसर्ट वन, उसके अंदर जेसन डाल दिया, फिर तीसरी भी इंसर्ट वन, उसके अंदर न्यू जेसन डाल दिया। जितनी भी फील्ड ऐड करानी है उस जेसन में दे दीजिए, कोई जरूरत नहीं है कुछ एक्स्ट्रा करने की, यानी कि MongoDB schemaless है। इतना समझ में आता है अपने को। एक और सिनेरियो लीजिए, स्कूल डेटाबेस है, स्टूडेंट कलेक्शन है। पहला आपने डॉक्यूमेंट डाला, पहली एंट्री डाली आईडी वन, नेम राम, दूसरा डॉक्यूमेंट डाल दिया। अब क्योंकि स्कीमा लेस है, समझ रहे हो, स्कीमा लेस है, हमें पता है, तो हम कुछ भी डाल सकते हैं। यहाँ पे अब हम किसी की भी जानकारी डाल सकते हैं। Teacher ID one two three four, teacher name Ramu. तो क्या हो रहा है, दो डिफरेंट डिफरेंट एंट्री आ रही है, टीचर की भी इसी में, स्टूडेंट की भी इसी में, डाल तो सकते हैं, लेकिन भसड़ मच जाएगी बहुत गंदी, समझ रहे हो बात को। तो एक लेवल का स्कीमा हमें देखना है, हमें ही एप्लीकेशन लेवल पर हमें मेंटेन करके रखना है। ये नहीं है कि उसी में भेड़ बकरी सब उसमें डाल रखे हैं, खाने के सामान भी उसमें डाल रखे हैं, पढ़ने के सामान भी उसमें डाल रखे हैं, कुछ भी सब कुछ उसमें चल रहा है, स्टूडेंट, टीचर, स्कूल, ठीक है, जितनी भी पार्टीज हो रही है उसका भी डेटाबेस का इसमें डाल रखा है, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान है जो कि स्कूल में यूज हो रहा है वो भी इसमें डाल रखा है। ऐसा कुछ नहीं करना है, एक लेवल का स्कीमा हमें खुद मेंटेन करके रखना है, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट कलेक्शन रखने हैं उसके लिए ऑब्वियसली, समझ रहे बात को। तो हमें फ्लेक्सिबिलिटी तो मिल रही है, लेकिन हमें अपना दिमाग का इस्तेमाल करना है, ठीक है। कलेक्शंस क्यों दिए हैं, अलग अलग कलेक्शन क्यों दिए हैं, डेटाबेस है उसके अंदर कलेक्शन है, डिफरेंट डिफरेंट कलेक्शन बनाइए ना। टीचर अलग कलेक्शन जिसमें सिर्फ टीचर का डेटा, स्टूडेंट्स जिसमें सिर्फ स्टूडेंट का डेटा, एसेट्स जिसमें सिर्फ लैपटॉप वगैरह का डेटा जितने भी यूज हो रहे हैं हमारे स्कूल में, ठीक है। तो कहानी का सार ये है कि हाँ Schemaless तो है, लेकिन हमें खुद से अपने दिमाग का इस्तेमाल करके थोड़ा स्कीमा इंट्रोड्यूस करना है, एक लेवल का स्कीमा रखना है, समझ रहे हो बात को। ये वाली फोटो जो है ना वो नहीं चलेगी कि भाई कुछ भी डाल रहे हो, कुछ भी डाल रहे हो, ये वाली फोटो चल जाएगी। हाँ सारे स्टूडेंट्स ही है ना, सारे स्टूडेंट्स हैं, लेकिन अगर स्टूडेंट में ही कुछ नया डेटा इंट्रोड्यूस हो रहा है तो बहुत बढ़िया बात है। MongoDB आपको ये फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है, ठीक है, उसको एक्सप्लॉइट मत करिए कि आप सब कुछ एक ही कलेक्शन के अंदर डाले जा रहे हैं। तो ये कहानी है स्कीमा इनसाइड MongoDB की। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इधर मिल जानी है।